Hi friends, welcome back to another quick tutorial. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक छोटा सा excel का ट्यूटोरियल लाया हूँ आपके लिए। तो इसमें क्या है, मैं बताऊंगा आपको कि किसी भी टेबल में आप बॉर्डर कैसे देंगे। तो बहुत ही छोटा सा क्विक ट्यूटोरियल है ये, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पे excel का एक फ़ाइल खोल रखा है। यहाँ पे आपको कोई भी, सपोज़ मैंने कुछ भी यहाँ पे लिखा सीरियल नंबर, एक छोटा सा टेबल मैं बना लेता हूँ फटाफट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने छोटा सा एक टेबल बना लिया है। अब इस टेबल को अगर हम ऐसे ही प्रिंट निकालते हैं तो ये बिल्कुल बहुत ही बेकार सा लगेगा देखने में। तो इसे बिल्कुल सही से, बिल्कुल वेल फॉर्म में कैसे हम इसे प्रिंट करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले आपको इस पूरे को इसे सेलेक्ट करना होगा। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऑप्शन आ रहा है बॉर्डर का। ठीक है, बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन के अंदर ही यहाँ पे आता है। अगर हम इसे करेंगे तो बॉटम लाइन का बॉर्डर आएगा। हम चाहते हैं कि पूरे में ये बॉर्डर आए, तो यहाँ पे ऑल बॉर्डर्स करना है। ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे सारा बॉर्डर आ गया। ठीक है, अब इसे आप जैसे चाहें वैसे आप इसको अरेंज कर दे सभी को। ये रहा। अब जो हमारा प्रिंट होगा यहाँ पे, अगर मैं इसका सिलेक्शन बना के और मैं इसे प्रिंट करूँ तो आप देखना इसका प्रीव्यू कैसा आएगा। यहाँ पे मैं करता हूँ सिलेक्शन, तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया हमारा प्रिंट होके आएगा अगर हम प्रिंट करेंगे इसे तो। अगर वही हम अगर इसे हम बॉर्डर को नहीं लगाते हैं, सपोज इसे सबको सेलेक्ट करके मैं इसे करता हूँ नो बॉर्डर, नो बॉर्डर कर दिया। अब मैं अगर इसे सिलेक्शन बना के और इसका प्रिंट लेना चाहूँ तो देखना आप इसका कैसे आएगा प्रिंट, देख सकते हैं। तो इस तरह से हमें लाइनिंग यहाँ पे नज़र नहीं आएगा। तो जब भी आपको टेबल प्रिंट करना हो तो सभी को ऑल बॉर्डर करना ना भूलें। ये बेस्ट हैबिट है आपके ऑफिस के काम में, और जो भी रिपोर्ट आप दोगे वो बढ़िया वेल फॉर्म में रिपोर्ट जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.